इस वीडियो को आप एक मिनिट स्किप करके भी प्ले कर सकते हैं नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग हम फिर से वापस आज़के एक नाइब वीडियो के साथ तो गाईज अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब कर लीजे और इस हमारी बैल आइकिन को भी दबा दीजे इस वीडियो को लाइक करिए कॉमेंट करिए अपने फ्रेंड के साथ फैमली के साथ इस वीडियो को शेयर करिए गाईज हम बहुत सारे वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं पूरे नियूस रिलेटेड जो भी वाइरल माटेरियल होता है जो भी बड़ी डिवेट होती है सब का हम आपके लिए प्रॉपर वीडियो लाते रहते हैं तो आप हमारे चैनल से बने रही है अचीद दफल भारत से ट्रेवल करके सीधा फ्लाइक करके पहुंचे हैं अफगानिस्तान और ये गैर इलानिया उनका दोरा है हालात की सूरते आल आप समझ सकते हैं इस वक्त सिच्वेशन क्या है पाकिस्तान ने किस किसम के सीरियस ऐलिगेशन भारत पे लगाएं ना सिर्फ लगाएं बलके सबूत दिये और गैर इलानिया दोरा वहां जाके उनके सदर को मिलना और फिर भारती मीडिया का दो दिन पहले से ये लिखना शुरू कर देना करें जा कि भारती फाज अफगानस्टान में उतरेगी जब अमरीकी फाज अफगानस्तान से इनकला करेगी इस किसम की possibility पे वुगात कर रहे हैं और पहले ही सब जानते हैं कि भारत अफगानस्तान को यूज करके पाकिस्तान में देहशतگर्दी करवाता दोरी जिगे में इसमें तो हमेशा कभी कोई शक नहीं रहा कुलवशन यादव का पकड़ा जाना बलोचस्तान से फिर उसके तल्लकात वहां पर जिसने क्रियेट किये नेक्सिस क्रियेट किया उजार बलोच की बाइ एक्स्टेंशन उसके पास और के थ्रू मुलाकातें भी इस्टाबलिश फिर इरान के साथ उजार बलोच का तल्लक ये कराची तक का जो है ना चा बहार से लेके थ्रू बलोचस्तान औलफ बलोचस्तान कराची तक ये पूरे का पूरा एक्सेस है ये एक्टिव है एक्टिव था और उसकी वज़ा उसके पीछे ये पूरे का पूरा रोल था अजी तो बाराख केम्पस साथ साथ है तो जहां पर जहां पर जहां पर जहां पर लोगों को और जा लोगों को टियार करके sart के क करीब ये डौसियर बना जब पाकिस्टान का तो उसके साथ से जएदा ऐसे केम्पस का इसका जिक्रुह हुआ तो भर एनीवल cellular है उसका वहाँ पे जाना अफगानिस्तान का तालक होना भारत के साथ खास तोर पे अश्रफगनी साहब की एकूमत का और उनके अन्डियस का ये बिलकुल एक नोन चीजे हैं और हम इस पे साला साथ से लिखते जा रहे हैं और जो वहाँ पे बैठके वो पाकिस्तान पे एक दूसरा फ खिसमती से शायद उनका भी अतनी रिट अपने अलाके में नहीं हैं तो एक तो ये बाते हो गए बाद देखिए जाए दूसरा सवाल आपने शुरेस किया कि कहा जा रहा है कि उनकी पहुजें अफगानिस्तान में आना चाहती हैं मेरा ख्याल है कि इसमें कोई अगर वो ला से जा रहे हैं ये भी इस्टाब्लिश्ट आए अगर भारत कोशिश करना चाहता है तो वो भी जरूर करें बहुत अरसा पहले बहुत अरसा पहले कुछ साल पहले हमने ये एक डिसकेशन में ट्रैक्टू के लिवल पे इंडिया के साथ हमने ये पॉइंट रिस किया था हमने का था कि भारत को चाहिए कि अपना रोल अदा करे बड़े मुलक के तोर पे और अफगानिस्तान में अफ़ाज बगर बेजना चाहता है खासतर पर जब अमरीका के अफ़ाज का निकलने का सोच बात बात बहुती थी गो के ये हमने तो कहने का मतलब ये है कि देखिए कोई पाज बहाँ पे जब जाती है तो वो कोई उनके लिए इतना असान नहीं होता भारत मिरहाल बहुत सब्सक्त बहुत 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 उन्होंने सकती के साथ इसको फाइट आफ किया कि यह ऐसा हम नहीं करेंगे नहीं कर सकते है वगरा वगरा अब्यूसिटी अपरपस जो हमने यह बात उनसे की थी और देखिए बड़ी बाज़े चीज़ है कि कोई भी बाहर की पाज़ अफगानिस्तान में अपनी जगा नहीं बना सकती है यही बुनियाद है वहां के जगड़े की और यह जो पाकिस्तान और अमरीका के दर्मयान मे जो बाचीत कामल जा रही है उसकी बुन्यादी जो वो है कि भारत को बता दिया जाए कि गंद ना करे वहां पे एनिमोर हमारे इस तस्विय के अंदर जो हम कोशिश कर रहे है जो अमरीका कोशिश कर रहा है वहां पे गंद क्रियेट ना करे लेकिं अश्वगानी के प्लिट तरीके से कामले करें मदरबास सब क्या इंडिया आपको इस हिकमते अमली के साथ रेलिवन्ट कर पाएगा उसकी रेलिवन्सी जो है वो बढ़त पाएगी क्योंकि अफगान जो अमन अमल हो रहा है उसमें इंडिया को कोई शेयर नहीं मिला और प्रैक्टिकली वो कोई नद थेके अमरान मूदी जो है वो डानल्ड टरम प्लस है वो उस वो कुछ भी कर सकते हैं लेकिन जो कश्मीर में फसे हुए हैं उसके बाद मुझे नहीं लगता कि इंडियान आमी के अंदर ये बात बहुत जादा सपोर्टिव होगी कि हम अफगानिस्तान में एक ऐसी सिच्व में जाएं जहां अमेरिकन्स डिफीट खा चुके हैं जहां सोबीर डिफीट खा चुके हैं और जहां विक्टरी कभी भी नहीं होती वहां आप लड़ते रहें सालों लड़ते रहें लेकिन आप जीत नहीं सकते हैं मेरा नहीं ख्याल कि इंडियन्स इस स्टेच पे जहां व लेकिन मेरे लिए जादा कनसन अफगानिस्तान नहीं मेरे लिए जादा कनसन मिड़लीस्ट है और उसका तालोब पाकिसान से बहुत बनता है जहां जो अंगेजमेंट्स हो रही है वो पाकिसान के लिए मैटर ओफ कनसन है चार मिलियन पाकिस्तानी हैं और जिस तरह योई में इसराइल की एक्टिविटीज बड़ी हैं जिस तरह साओधी इसको इंगेज किया जा रहा है जिस तरह एक एंटाइ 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 एरान एक महाद बन रहा है वो पाकिस्तान के लिए बहुत खतरनाथ सिच्वेशन है वो अफगानिस्तान से ज़्यादा खतरनाथ सिच्वेशन डिवेलप हो सकती है और उसमें हमारे लिए बड़ी प्रॉब्लम्स जो है वो लाख हो सकती है तो यहां की जो सिच्वेशन है इसमें जिस तरह तारिक साब क बहुत प्रो पाकिस्तान नहीं है बहुत एंटा पाकिसान भी नहीं है और पाकिसान की कंसीर को वो जरूर कंसिडर काएंगे अगर ऐसी बात HaTोर कि कैबिनेट पे बारा इंडियन नजात लोग इन है ये पहली तफॉर एफ अूट सांगे वो भारा है अमेरिका हो और ट्रम्प के साथ जो इस वाक होने जा रहा है उसके बाद वो पॉलिसीज में गाईज यह वीडियो होता है यहां पर खटमाप यहां से वीडियो छोड़कर जा सकते हैं आपने दिखा किस तरीके से पाकिस्तानी मीडिया एक पता नहीं कौन सी इंडियन मीडिया को फालो कर रहा है जहां से यह इन्होंने नियूज लिये कि इंडियन आर्मी जा सकती है अफगानिस्तान में हाला कि ऐसा इंडियन मीडिया में कहीं पर भी नहीं चल रहा है पता नहीं इनने कोई पैरोडी अकाउंट वगेरा फॉलो कर गए यह न्यू चली है ऐसा लगता है और इस तरीके की बातें की है भारत अफगानिस्तान के जो हजारो साल पुरानी संबन्ध है जब पाकिस्तान बना मिले यही बात होती है हमें इसा की तरह अफगानिस्तान से भी की भारत और अफगानिस्तान के हजारो साल पुराने लिस्ते है और पाकिस्तान इन लिस्तों से बड़ा चिड़ता है, पाकिस्तान को लगता है कि भारत की बज़े से उसका वेस्टेन वॉर्डर एक्टिव है, मतलब जो आपको पता है कि अफगानिस्तान का जो बॉर्डर है पाकिस्तान के साथ, उसमें पाकिस्तान अब बॉंडरी बनाने क की कोसिस कर रहा है और बॉंडरी बनाने की कोसिस करता और महां से जो अफगानी लोग है वो बॉंडरी तोड़ते जाते हैं क्योंकि उन्हें लगता है मतलब उन्हें लगता नहीं वो मानते ही है कि सिंध तक अफगानिस्तान का हिस्सा है सिंध के पार से पागिस्तान का हिस्स अफगानी ही रहते हैं मतलब पढ़ान लोग ही रहते हैं अफगानी मूल के लोग ही रहते हैं तो उनका एक उनसे गहरा कनेक्शन भी है इसी बात को लेकर ये लोग काफी चड़ते हैं और ये जो सोचते हैं कि अफगानिस्थान के लोग जो यहां पर घुसे हुए हैं जो पा पाकिस्तान ने इस तरीके का कौनू आल्रेडी पास कर दिया और उसके तहत ये जो पाकिस्तान में बसे 30 लाक अफगानी हैं जो आपको पता है जब अफगानिस्तान ने जिहाद पहला है था उस दोरान ये वहाँ पर घुसे थे उसके बाद से ये लोग वहीं पर रह गए उन लोगों को निकालने की बार बार कोसिस करता है तो दोस्तों तो उन अफगानियों को लेकर पाकिस्तान में काफी सोसल मीडिया में गाली का लोज होता है और ये पाकिस्तानी अफगानियों को हमीसा नमक हराम गदार इस तरीके के वर्ट से मतलब ڈسرיסprech करते हैं और इन्हें नमक हराम बोलते हैं आप देखा हो गर अगर आप पाकिस्तान के ख्लाडियों के कॉमेंट देखे हैं अफगानी किर्केटर्स के नीचे तो इसी तरीखे के कूछ कुमेंट करते हैं और आप समँढ जाएं कि पांगिस्तान और अफगानिस्तान की बीच के रिस्ता है तो चलिए दोस्तों वीडियो करते हैं कद मगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज शनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें कॉमेंट बॉक्स में अपने सुझाओ जरूरू शेयर करें धन्माद दोस्तों वीडियो देखने के लिए इसी तरीके के आपको वीडियो मिलते रहेंगे